नमस्कार एबीस्टा निउस देख रहे हैं आप और देशलाईब में मैं हूँ आपके साथ सुहन सिंग देशलाईब में सबसे पहले बात करेंगे पश्चिम मंगाल में हो रहे उपचिनाव के दरसल पश्चिम मंगाल में आज भवानिपूर समय तीन सीटों पर उपचिनाव के लिए वोटिंग की जा रही है भवानिपूर सीट से मुख्यमंत्री ममता बनरजी और बीजेपी उम्मीदवार प्रियंका टिबरेवाल के बीच मुकाबला होगा वहीं CPIM से स्रजीब विश्वास मैदान में है मदान वाले इलाकों में धारा 144 लागू कर दी गई है बताने कि 3 अक्टूबर को परिणाम घुसित के जाएंगे इसके अलावा भवानिपूर के साथ ही जांगेपूर समसेर गंज सीट पर भी उपचुनाव हो रहा है एक मदन मित्रा पर आरोप लगाया है कि उन्होंने जान बूज कर वार्ड नंबर 72 में वोटिंग मर्शीन बंद कर दी है क्योंकि वे बूट पर कबजा करना चाहते हैं वही तेमसी ने बीजेपी के आरोपों को बेबुनियाद बताया है तो एक बार फिर से सवाल बढ़े हैं और कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं बवानिबुर उपचुनाव की अगर मैं बात करूं तो कहीं न कहीं ममता बनर जी जो मुख्यमंत्री है उनकी साख़दाओं पर लगी है अगर वो चुनाब जीती हैं तो मुख्यमंत्री रहेंगी नहीं तो उन्हें मुख्यमंत्री के कुर्शी जो है वो छोड़नी पड़ेगी और अब जिस तरह से मौसन को लेकर के हमारे समवादाता ने भी हमें जानकारी दिती तो उन्होंने साफतर पर कहा था कि लगातार बरस क्यगवाई में बुद्वार को हुई कैबिनेट बैठक में पीम पोशन योजना पर मोहर लगी लेकिन अब विपक्ष सरकार की इस योजना पर ही सवाल खड़े कर रहा है सरकार की इस योजना का विपक्ष ने विरोध किया है विपक्ष का आरोप है कि सरकार ने सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्शर को टेक ओवर कर रहे हैं। सिक्षा के प्रती मोधी सरकार हमेशा से सम्विदन शील रही है देश भर के 11.2 लाग से ज्यादा सरकारी स्कूलों के 11.8 करोड बच्चों को मुफ्त पॉस्टिक भूजन देने के लिए 1.3 लाग करोड की योजना को मंजूरी दी गई है बताते हैं कि इस योजना के तहट देश के करीब 11.5 लाग सरकारी और सहसरकारी स्कूलों में चलने वाली मिड़े मील योजना का रूप बदला गया है सरकार का कहना है कि इस योजना के तहट करीब 11.8 करोड बच्चों को सीधा लाब मिलेगा खास बात ये है कि इस बार इस योजना में तिथी भूजन को भी शामिल किया गया है जिसके तहट सामुदाइक तोर पर भी लोगों को बच्चों के लिए खाने की विवस्ता करने की इजाज़त दी जाएगी केंदर की ये योजना जो है पांट सालों तक लागो रहेगी जिसके तहट आठवी क्लास तक के बच्चों को दो पहर का भूजन दिया जाएगा पूरी योजना कार्थिक भार केंदर और राज्यक की सरकारों पर पड़ेगा हालांके केंदर सरकार राशन का खर्च खुद ही उठाएगी अखाड़ा परिश्टत के अध्यक्षु ब्रमलेन श्रीमहंत नरेंदर गिरी के कथित सुसाइड नोट के गुत्थी भले ही ना सुलजी हो लेकिन अखाड़े के पंच परमेश्वरों ने संत बलबीर गिरी को बागंबरी पीठ और लेटे हनुमान की गद्दी सौंपने प पाँच अक्टूबर को संत बलबीर गिरी की शर्तों के साथ ताजपूशी की जाएगी निरंजनी अखाड़े के श्रीमहंत रविंदर पूरी समेथ पांच संतों का सूपरवाईजरी बोर्ड बनेगा बोर्ड ही बागंबरी पीठ और लेटे हनुमान मंदिर की संपत्ति स देकर तीस विगाज जमीन की देखरे करेगा बिना बोर्ड की अनुमति के बलबीर गिरी को संपत्ति बेचने का अधिकार नहीं होगा सन्यास परंपरा का उलंगन या फिर किसे भी तरह का विवाद होने पर बोड को बलबीर गिरी को गदी से हटाने का अधिकार होगा तो अखाडे के पंच पर मेशुरों ने संत बलबीर गिरी को बागमबरी पीठ और लेटे हनुमान मंदिर की गदी सौंपने पर सहमती दे दी है बलबीर गिरी की ताजपूशी की तैयारियां शुरू हो गई हैं श्रीमहंत नरेंदर गिरी की सोड़ूशी के बाद 5 अक्टूबर को बलबीर गिरी की ताजपूशी होगी इसमें सभी 13 खाडों के संत प्रियाग राज पहुँचेंगे कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्ष नवजोट सिंग सिध्धू के स्तीफे के बाद पंजाब से लेकर दिल्ली का सियासी पारा चड़ा हुआ है इसी बीच कैप्टेन अमरिंदर सिंग और केंद्रे ग्रहमंत्रे अमिच्चा के मुलाकात ने नई अटकलों को जन्म दे दिया है बीजेपी कैप्टेन अमरिंदर सिंग के जरिये पंजाब में मास्टर स्ट्रोक खेलने की तैयारी में है और उनके मार्फवत सांसद मनीज तिवारी और कपिल सिबल से भी दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है इसके बाद पंजाब में माज़ा से लेकर मालवा तक सियासत में खासी उथल-पुथल मचने की संभावना नजर आ रही है दरसल पंजाब विधानसवा चुनाव में पांच महिने बाकी हैं ऐसे में अपनी सियासी जमीन बचाने के लिए सिर्फ बीजेपी को ही नहीं कैप्टन को भी बीजेपी की जरूरत है लेकिन क्या इस वक्त कैप्टन के पास बीजेपी के लावा भी विकल्प हैं ये भी एहम रहेगा क्योंकि चुनाव से पहले इतने कम वक्त में नई पार्टी लॉंच करना भी मुश्किल रहेगा ऐसे में कैप्टन अमरिंदर सिंग बीजेपी में आते हैं और क्या बीजेपी कैप्टन को अपने पाले में कर पायेगी ये देखना भी दिल्चस्प रहेगा बुलेटिन के आखिर में बात कर लेते हैं पडूसी मुलक पाकिस्तान की दरसल दुनिया जानती है कि तालिबान की अफगानिस्तान में वापसी में पाकिस्तान का बड़ा हाथ है लेकिन अब तालिबान की मदद कर पाकिस्तान खुद फंस गया है दरसल अमेर्की सेनिकों की अफगानिस्तान से वापसी और अफगानिस्तान में तालिबान का राज कायम होने के बाद पाकिस्तान में आतंकी हमले बढ़ गए है साउथ एशिया टेरिज्म के मताबिक केवल अगस्त महिने में पाकिस्तान में 35 आतंकी हमले हुए जिसमें 52 निर्दोष नागरिकों की मौत हुई है जानकारी के मताबिक जानगवाने वालों में 32 आम नागरिक और 20 सुरक्षा कर्मी है एक महने में इतने ज्यादा आतंकी हमले होने का ये चार साल में सरवाधिक आंकड़ा है रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में जनवरी 2021 से लेकर 28 सितंबर तक कुल 187 आतंकी हमले हुए जिनमें 317 निर्दोष लोगों की मौत हुई है हलांके 2020 के दौरान 193 आतंकी हमले हुए थे जिसमें 347 निर्दोष लोग हैं उनकी मौत हुई थी 347 निर्दोष लोगों को जान गवानी पड़ी थी तालिबान ने इसलामबाद से वादा किया था कि अफगान की धरते का इस्तेमाल पाकिस्तान में आतंकवाद फैलाने के लिए नहीं किया जा सकेगा लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में आतंकी हमले बढ़ गए हैं बता दें कि से टीपी आतंकवाद और चोटे मुटे संगर्स पर केंद्रित वेबसाइट है और ये उगरवादी गतिविदियों से जुड़े शोध के लिए डाटाबेस मुहया कराती है से टीपी के मुताबिक पाकिस्तान में बेते महने में हुए अधिकतर आतंकी हमलों के लिए अकेले आतंकी संगठन तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान यानी टीटीपी जिम्मेदार है तालिबान की सरकार बनने के बाद से टीटीपी के सथी मजबूत हुई है इसके लावा पाकिस्तान सरकार की Most Wanted के लिए शामिल कई आतंकवादी अब अफगानिस्तान की जेलों से आजाद हो चुके हैं इससे भी खत्रा बढ़ गया है देशलाई में फिलहाल के लिए इतना ही देश दुनिया की तमाम एहम कबरों के लिए आप देखते रहे अबिस्टानियूज मुझे दीची इजाज़त नमस्कार अब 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 आप देखते रहे अब आप देखते रहे इस दुनिया को अब आप दोचे पारों के लिए जापना ही देखते रहे जादी है